इक लड़की के साथ जबर्दस्ति होते है पर उसके बाद उसके किसी से भी बात नहीं करती है उसके साथ जो हुआ था, इसके बादे में उक किसी को भी पताणा निचाहती थी इस सबसे उसे खुद को बहुत ही ज़ादा तकलीफ हो रही थी क्या इन सब से उभर बाएगी या हम आज के अमारे मूवी स्पीक 2004 की एक हॉलिवोड ड्रामा मूवी में देखेंगे ये मूवी एक बहुत ही अच्छे से मैसेज के साथ आती है तो अंतक इस वीडियो को जरूर देखिए अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज ज़े लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे बिना किसी दरीके एक्स्परेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम अमारी में क्यारेटर मिलिंडा को देखते है वो अपने मूव पर जैसे किसी ने उसे स्टीच कर दिया हो इस तरीके से पेंट कर रही थी उसकी मदर ने आकर देखा और उस पर वो गुस्सा हो जाती है पर उसे एक काम पर जाना था तो इस वज़े से उसे उसे कुछ भी बात नहीं करती पुरा समर वेद गया था मिलिंडा का बिहेविर इसी दरीके से था तो मदर इस बात को इकनोर कर देती है आज स्कूल का फरस्ट है वो नर्वस थी और जाने से डर रही थी आज एक नई लड़की स्कूल में आई जिसका नाम है हेदर मलिंडा उसे उतनी जादा लाइक नहीं करती है पर उस स्कूल में नहीं है उसे फ्रेंड की जरुवत पड़ेगी और उस वज़े से मलिंडा उसकी फ्रेंड बनने के लिए मान जाती है वो बहुत जादा बोलती थी तो मलींडा को ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं बढ़ती है इनकी स्कूल की टिम की लड़कियों ने मलींडा को नोटिस किया था वो ज़्यादा कुछ भी बात नहीं करती है इसके बारे में मैं बात में पता चलेगा आज अपनी क्लास ढूंडते हुए मलिंडा को ज़रा लेट हो गया तो उसके टीचर मिस्टर ने उसे एक वार्निंग दे देते हैं इनकी बाइलोजी की क्लास थी तो मलिंडा का लैब पार्टनर ये डेव बना डेव हमारा ये बहुत ही ब्रेव क्यारेक्टर है मलिंडा को अपनी बाइलोजी की टीचर बहुत ही अगली लगती है इसके बाद हम एक सीन देखते हैं जिसमें मलिंडा अपने समर ब्रेक के पहले अपने फ्रेंज के साथ एक पार्टी में चाह रही थी ये सीन हमें बीच-बीच में दिखते रहेंगे और हुआ क्या था इसके बारे में हमें पता चलेगा मलिंडा कैफेटेरिया में आई तो हर को इसका मज़ा कोड़ा रहा था तो वहाँ से हो चली जाती है हम देखते हैं कि उस रात पार्टी में मलिंडा बहुती ज़दा डिस्टब हो गई थी उसने पुलिस को कॉल किया था उस वज़े से सब लोगों को पार्टी से भागना पड़ा था कुछ लोग अरेज भी हो गई थे इसी वज़े से सारा स्कूल अब उसे हेट करता है उसके फ्रेंड्स भी अब अलग-अलग ग्रूप में चले गए थे इन्हें आर्ट सिखाने के लिए एक न्यू टीचर आये थे जिनका नाम था फ्रीमन फ्रीमन सबसे कहते है कि इसी ग्लास में तुम अपने आपको ढूण पाओगे अब इस मुमेंट पर तुम्हें क्या फिल हो रहा है इसके बारे में तुम्हें ड्रॉ करना है कोई भी अपनी फिलिंग्स बताता ने मलिंडा को एक ट्री मिली थी मलिंडा ने कहा कि मुझे ट्री ड्रॉ करना आता है इसमें मैं क्या ही कर लूँगे फ्रीमन गहते हैं कि तुम ड्रॉ करकर देखा वो बेसिक साथ ट्री बना देती है फ्रीमन ने कहा कि सिमिस्टर के खतम होते हुए इस ट्री में बहुत सारे चेंजेस आएंगे मलींडा की एक बेस्ट्रेंड थी जिसका नाम था रेचल ये भी उससे आज कुछ भी बात नहीं करती मलींडा ने अपसेट होकर अपने रूम में खुद को ढख लिया था उसकी मदर उसे देखती है पर मलींडा ने कहा कि सब कुछ ठीक है मदर हमेशा बहुत भीजी रहते थी तो मलींडा पर जादा ध्यान नहीं रख पाती है मलींडा ने रेयलाइज किया कि लोग जादा उससे अब बात नहीं कर रहे है तो खुद बात करना अगर बन करते तो कितने टाइम तक वो रह सकती है उसकी फ्रेंड हेदर तो खुद बहुत जादा बात करते थे तो मलिंडा को जादा बात करने की जरुवत नहीं भड़ती आज इनके क्लास में उनके टीचर नेक ये जॉब्स को लेकर बात करे थे उनके फैमिल्य अमेरिका में 200 यह से थी पर फिर भी उनके बेटे को जॉब नहीं लगती इसका रिजन अलग कंट्रे से आने वाले लोग उन्हें लगते है एक स्टोडर ने उन्हें बताने की कोशिश की कि शायद आपके वेटे में कुछ भी स्कील नहीं है पर इस बात पर गुसा हो गया यह बात डेव को थोड़ी सी भी अच्छी नहीं लगती उनके खिलाफ खड़ा हो क्या कहता है कि आप रिजिस्टो आपके खयाले पुराने जमाने के इसी वज़े से आप यह सब भोल रहे हो नेग उसे दबाने की कोशिश करता है पर डेव खुद क्लास से बाहर चला गया अगली सीन में मलिंडा की साथ वाश्रूम में उसकी फ्रेंड रेचल थी मलिंडा उसे बात करने की कोशिश कर दिया पर रेचल ने उसे पुरी तरीके से इग्नोर कर दिया और वहाँ से चली गए मलिंडा ने वाश्रूम में एक गलत चीज लिखे तो इस वज़े से नेक उसका पीछा कर रहे थे पर स्कूल के क्लॉजेट में जाकर वो खुद को छुपा लेती है अब हमें फिर से पार्टी का सीन दिखाय जाता है पार्टी में मलिंडा को एंडी ने अप्रोच किया था उसे बहुत ये अच्छे से बात करता है और ये डांस करने लग गए थे डांस करते करते बारिश आके तो एक दुसरे को किस करते है अगली दिन लैब में इन्हें एक्स्पिरिमेंट करने के लिए एक एपल दिया गया था मलिंडा अपने खुद के खैलों में थी तो इसे ओख खा लेती है उस पर टीचर गुसा हो गए तो फिर से ओख क्लॉजेट में आके अपनी एक एक चीज वो वहां रखने लग जाती है पूरी स्कूल में उसे यही पर सेफ लगता था मलिंडा अपने फ्रेंड रेचल के ग्रूप के साथ लंच कर रही थी तो वहाँ पर एंडी आ जाता है उसके करीब आ करो दूसरी लड़कियों के साथ फ्लर्ट कर रहा था तो मलिंडा को यह बहुत ही अनकंफ़टेबल लगा उगुसे में वहाँ से चली जाती है हिदर के फ्रेंड्स ने उसे गा कि मलिंडा बहुत ही अजीब है हमारे ग्रूप के साथ अब वो नहीं रह सकती मलिंडा भी फ्रीमन के पास आ जाती है फ्रीमन कहते है कि तुम यहाँ पर लंच कर सकती हो पर सिर्फ तुमें ड्रॉ करना पड़ेगा उन्होंने कहा कि क्या तुम थैंस्किविंग पर बाहर जाने वाली हो मलिंडा कहती कि अब में बड़ी हो चुकी हो फ्रीमन कहता है कि मेरे बच्चे है पर फिर भी मैं कैंडी लेने के लिए जाने वाला हु हमारे अंदर का इनॉसंस हमें कभी भी मरने देना चाहिए वो कुछ भी ड्रॉआ नहीं कर पा रही थी तो Freeman ने कहा कि एक ट्री इमेजिन करो जो मलिंडा को इमेजिन हुआ वहीं उसे ट्रॉख करने के लिए कहते है अब मलिंडा स्कुल में किसी से भी बात नहीं करती थी स्कुल के क्लॉजेट में जाकर वही पर हैंग आउट करती थी अब थैंक्स गिविंग आ चुका था मलिंडा की मदर को जादा अच्छा टर्की बनाना आता ने तो इस वज़े से वह इरिटेट हो गई थी फादर ने इस सब बात रियलाइज की और मलिंडा को डोनट खाने के लिए लेकर गये मलिंडा उन्हें सब कुछ बताना चाहती थी पर कुछ भी बता नहीं पाती घराने परे देखते तो उनकी मदर ने उनके खाने की सारी वाट लगा दी थी मदर को उसके काम से कॉल आया तो कहती कि आज राथ हम भारी जाएंगे अगली दिन आर्ट क्लास में मलिंडा टर्की की बोन्स लेकर आई थी फ्रीमन बुश्त है कि ये क्या है मलिंडा को अब तक पता नहीं था थोड़ी देरे में उन्होंने देखा तो एक बहुत याच्छा आर्ट मलिंडा ने बनाय हुआ था फ्रीमन कहता है कि इस आर्ट में हम एक बरबात हुए हॉलिडे में एक परसन छुपावा देख सकते हैं मलिंडा सप्रेज थी कि उसकी फिलिंस को भी कोई जान सकता है नेकसीन में इनकी स्कूल में एक गेम था जहाँ पर मलिंडा जाती है उसके बीचे एक लड़की बेटी थी उससे गहती है जिस पार्टी में तुमने पुलीस को भेजा था उस पार्टी में मेरा ब्रदर भी था और वो अरेस्ट हो गया गेम चलता लक्त उसे वो बुली करती है अब हम फिर से पार्टी देखते हैं पारिश की वज़े से मलिंडा के हेर्स वेट हो गए थे तो एंडी उन्हें सुखाने में उसे हेल्प करता है उसे बुशता है कि क्या तुम मेरे साथ ड्राइव पर चलोगी है मलिंडा पहले ज़रा कत्रा रही थी पर वो उसे बहुत ज़्यादा इंसिस्ट करता है रात में भी इसके बारे में उसे बहुत ज़्यादा बुरे सपने आते है उसकी मदर ने नोटिस किया और वो कहती कि सब कुछ ठीक हो जाएगा मदर को लग रहा था कि मलिंडा की कोई भी फ्रेंड ने शायद इसी वज़े से वो डिस्टर्ब है मदर कहती कि तुम्हारे साथ आज जो भी हो रहा है फ्यूचर में तुम सब कुछ भूल जाओगी ये सब चीज़े मैटर भी नहीं करेंगी नेक सिन में हम देखते हैं कि जब क्लास जल रही थी तो रेचल को टीचर का पॉइंट अच्छा नहीं लगता टीचर गुसा होकर पूरी क्लास को उसी पर एक ऐसे लिखने के लिए मजबूर करती है अगली क्लास में फ्रीमन का बजेट कट हो चुका था याने कि जो टीचर एक्च्छल में अच्छे है उन्हीं का बजेट कम किया जाता है जो बीना किसी रीजन की बच्चों को तंग करते हैं उनका खुछ भी नहीं होता ये बात मूवी हमें दिखा रही थी अपने बायलोजी की क्लास में मलिंडा को एक फ्रॉग को इंसीजन देना था ये वो कर निबा दी और उसे चक्कर आ गई थी डेव उसे फिर से होश में लाने के लिए हेल्प करता है नेकसे नम देखते हैं कि क्रिस्मस की किफ्ट्स ओपन किया जा रहे थे मलिंडा अपने परेंट्स के लिए बहुत ही अच्छे गिफ्ट्स लाती है फादर ने भी नोटिस किया था कि मलिंडा आजकल ड्रॉ कर रही है तो उसके लिए बहुत ही अच्छे ड्रॉइंग बुक को लेकर आते है नेकसे नम देखते हैं कि हिदर मलिंडा से बात कर दिया उसने कहा कि जब मैं स्कूल में न्यू थी तो तुमने मुझे बहुत हेल्प की थी आजकल तुम बहुत ही ज़ादा डिप्रेस रहती हो और मैं तुम्हारी फ्रेंड नहीं रह सकती तुम डॉक्टर के पास जाओ तुम्हें हेल्प की जरूरत है मलिंडा को इस बात से बहुत ही बुरा लगता है तो इस बात से उसके पैरेंट्स गुस्सा हो जाते है उसे कहते है कि कुछ ना कुछ करकर तुम्हें अपनी ग्रेट्स अच्छे करने पड़ेंगे वरना तुम कॉलेज में नहीं जाओ पाओगी मलिंडा ने फिर अपनी टीचर नेक से बात कि बहुत रिक्वेस्ट करने के बाद नेक कहते है कि एक एसे लिख कर लाओ ये ऐसे जब मलिंडा ने सब्मीट किया तो नेक कहते है पूरे क्लास के सामने तुम्हें बोल कर सुनाना पड़ेगा ये बात मलिंडा को सही नहीं लगती है वो डेव की हेल्प लेती है और वो इस बात को लेकर प्रोटेस्ट करते है इस बात से नेक बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया उसे प्रिंसिपल के बास लेकर जाते है मलिंडा के बारेंड को भी बुलाया गया मरदर मलिंडा को भी ब्लेम कर रही थी पर फादर कहते हैं, लास्ट एर मेरी बेटी बहुत ही अच्छी थी, सबसे बात करती थी, उसके ग्रेड्स भी बहुत ही अच्छे थे, आखिर आपके स्कूल में ऐसा हुआ क्या, जिससे ओक किसी से भी बात नहीं कर रहे हैं, इसके बाद डेव मलिंडा से बात करता है, क्यात उसे बहुत डिस्टरब करती है, आट क्लास में मलिंडा की बेंडिंग बहुत अच्छी हो रही थी, फ्रीमन ने उसे पिकासो का वक दिखाया, तो नहीं लगता था कि मलिंडा भी उस तरीके से कुछ कर सकती है, क्लास खतम हो जाने के बाद भी मलिंडा पेंट कर रही थी, तो एंडि वहावर बहुत जाता है, उसे बुशता है कि रेचल का पर है, उसे बात करने वाला था पर रेचल ने इन दोनों का साथ में देख लिया, इस बात से वो गुस्सा हो गई थी, एंडि ने कहा कि मुझे लगा था कि वो तुमारी फ्रेंड है, रेचल कहती कि वो मेर फ्रेंड नहीं है एंड़ी कुछ भी करकर उसे मना ही लेता है यह सब सुनने के बाद मलेंडा घर पर आकर अपने क्लॉजेट में छुपकर जोर से चिला दिया इसके बाद स्कूल में मेंटल हेल्थ टे था तो मलेंडा स्कूल में ने जाती है वो एक हॉस्पिटल में आ गए और एक एमटी बेड पर उसो जाती है उसने हमसे कहा कि वेसे भी घर पर उसो नहीं पाते हमेशा उस रात के बारे में उसोचती रहती है पूरा दिन बीद गया पर फिर भी मलेंडा को किसी ने नोटिस नहीं किया था तो रात में ओ घर पर आ जाती है अगले दिन मलेंडा से फ्रेंड बनना चाहती थी पर मलिंडा इन सबसे अब तंग आ चुकी थी उसे कहती कि तुम इस तरीके से मेरा यूज नहीं कर सकती उसे जाने के लिए मलिन्डा इस तरीके से विक्टिम बनने से तंग आ चुकी थी वो स्कूल में जाकर टेनिस टीम के लिए ट्राय करती है और वो बहुत ही अच्छा खेल रही थी मलिन्डा एक कंफ्लिक्ट में थी उसे लग रहा था कि रेचल को से सब कुछ सच बता देना चाहिए अगर वो ऐस नहीं करती तो शायद एंडी उसे भी हड कर देगा उसके साथ जो हुआ था इसके बारे में उसे किसी ना किसी से तो बात कर रही थी वो फिर रेचल के पास आ जाती है उसने रेचल से पुचा कि क्या तुम और एंडी कपल हो रेचल कहती कि सब कुछ बहुत यह अच्छा च गुसा शांथ हो जाने के बाद रेचल ने इस बात पर सोचा था वो एंडी को इस बात को लेकर कंफरेंट करती है एंडी इससे गुसा हो गया और चला जाता है रेचल ने फिर उससे ब्रेक अप कर लिया था नेक सिन में देखते हैं कि मलींडा के फादर की जॉब चली गई नेक सिन में डेव मलींडा के पास आया वो कहता है कि एर बुक के लिए तुमारी साइन दे तो मलींडा कहती कि मेरी फोटो किसने भी ली नहीं थी डेव कहता है कि मैंने ली थी मलींडा को देखकर बहुत यह अच्छा लगता है डेव ने इसे कहा कि आज राज सब फ्रेंड करना चीज मुझे अच्छी नहीं लगती हर को यूनिक होता है मलींडा उन्हें अपनी डिखाने के लिए लेकर जाती है पूरे सेमिस्टर ने मलींडा ने बहुत सारी ट्रीस की ड्राइंग बनाई थी और हर एक बहुत ही जादा यूनिक थी यह सब देखकर फ्रीमन के आख पटल लेती है और एंडी के आख में डाल देती है वो फिर भी उससे मारने की कुशिश कर रहा था मलींडा की चीके सुनकर स्कूल की टीम की लड़किया उसे बचा लेती है टीम की लड़की के साथ भी एंडी ने जबरदस्ति की थी तो इस वजह से उन्हें सब कुछ पता यह सब बात फिर वो टीचर्स को बता देते हैं एंडी को जेल में जाना पड़ा मलींडा की मदर को जब में बात पता चले तो उसे बहुत सपोर्ट करती है मलींडा भी अब सब कुछ बताने के लिए रेटी थी फाइनल यो खुद के लिए स्टैंड करने के लिए सीख गई को सब्सक्राइब कर दीजिए और मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एंग नमुए के साथ अब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया